कोटड़ा क्षेत्र के चित्र विचित्र महादेव त्रिवेणी संगम पर हुआ अस्थि का विसर्जन। सोमवती अमावस्या के उपलक्ष्य में यहाँ पर हुआ विशेष रूप से अस्थियों का विसर्जन। कोटड़ा क्षेत्र का जनजाति समाज यहाँ चित्र विचित्र महादेव मंदिर के त्रिवेणी संगम पर पहुंचकर अपने पूर्वजों की अस्थियों का किया गया विसर्जन। मान्यता है कि यहाँ पर कोटड़ा क्षेत्र के जनजाति समाज अपने चित्र विचित्र महादेव मंदिर त्रिवेणी संगम पर यहाँ विशेष रूप से अपने पूर्वजों के अस्थियों का विसर्जन करने के लिए चैत्र अमावस्या को पहुँचते हैं। इतिहास में दूसरी बार यहाँ पर नहीं लगा मेला, लेकिन यहाँ अप, अपने पूर्वजों की अस्थियों का विसर्जन करने के लिए पहुँचे लोग लोगों ने अपने पूर्वजों की अस्थियों का किया विसर्जन। इस यह मेला यहाँ पर चित्र विचित्र का मेला महाभारत कालीन से ही यहाँ पर मनाया जाता है। यहाँ हर वर्ष लाखों की संख्या में भीड़ उमड़ती है, लेकिन कोरोना संक्रमण के चलते लगातार दूसरे वर्ष भी यहाँ भीड़ नहीं रही और लोगों को आने से रोका गया। यहाँ क्षेत्र में अपने पूर्वजों का अस्थियों का विसर्जन करने पहुँचे लोग, जिन्होंने बारी बारी से यहाँ पर अपने पूर्वजों के अस्थियों को किया विसर्जन। इस स्थान पर मोक्ष प्राप्ति उपयुक्त मानते हुए यहाँ पर महाभारत कालीन से ही यहाँ आदिवासी समाज के पूर्वजों ने अपने पूर्वजों के अस्थियों का विसर्जन करने यहाँ आते हैं। जानकार बताते हैं कि इस दिन यहाँ गंगा प्रकट होती है। इस त्रिवेणी संगम पर नदियों में पानी सूख जाने के बाद भी इस दिन स्वतः ही पानी आ जाता है ऊपर। पूर्वजों को याद कर उनकी अस्थियों का विसर्जन कर अपने पूर्वजों को मोक्ष प्राप्ति की प्रार्थना की जाती है। हर वर्ष यहाँ मेला भरता है, लेकिन कोरोना संक्रमण के चलते यहाँ पर नहीं लगा दूसरी बार भी मेला। आदिवासी क्षेत्र कोटड़ा व गुजरात के साबरकांठा, बनासकांठा व कोटड़ा तहसील के आसपास के कई गांवों के लोग भी यहाँ आते हैं और अपने पूर्वजों का अस्थियों का विसर्जन करते हैं, क्योंकि उनकी मान्यता है कि यहाँ उनकी आत्मा को मोक्ष मिलता है। यहाँ कोरोना संक्रमण के चलते कम मात्रा में लोग पहुंचकर अपने पूर्वजों का किया गया विसर्जन अस्थियों का।